तो सही जो तरीका छोड़ा उसकी वज़े से मुश्किल पेश आई कि सही तरीके छोड़कर लोग मुश्किल में पढ़ गए क्योंकि अगर सही तरीके पर होते तो सही तरीके पर सही मनस पर अगर कोई होता है और फिर Allah उसकी मदद करता है ये सुनद निसाई की रिवायत है अल्ला के रसुल्ह सलम फर्माते है अदिस नंबर 104 सी और ये अल्ला के रसुल्ह सलम के इसका वाकिया जो मिलता है कि अल्ला के रसुल्ह सलम एक बार बैठे हुए थे जमीन पर और उनके हाथ में एक टेनी थी और वहाँ पर उन्होंने एक ल पता है कि ये जो सिदीलकिर देख रहे हैं, ये मेरा रास्ता है। यहां फरमाया कि यहूदियों के 71 फिरके होंगे और नसरानियों के 22 फिरके होंगे और मुसल्मानों के अंदर 23 फिरके होंगे यानि कि तुम उनसे भी आगे निकल जाओ के फिरकेवाजी के अंदर वो तो पीछे रहे गए जबकि अल्ला ने तो यहूदियों को लानत भी की लगिन वो भी कतर पर रहे गे नसरानी बहुततर पर और मुसलमान उससे भी आगे चलेगे यान लानती कौम से भी आगे है यानि तीततर में तुम चले जाओगे तो सहाबा ने फिर क्योगी सहाबा हो के कि हम कहीं नहीं चले जाएं इसके अंदर तो सहाबा फोरण सवाल किया है करते थे कि फिर हम क्या करें कि सहाबा ने सवाल किया कि फिर वो कौन सा फिरका होगा कौन सी चीज है कौन सी जमात है जिसके साथ हम रहें तो अल्ला कि रसुल्ला सुल्म ने फरमाया कि अल जमा कि जमात में रहना जमात में रहना तो अब क्या जमात से मुराज जमात बना कर रहना जरूरी है वही रहेगा क्या यही बात है इसके अंदर फिर जमात में जाना पड़ेगा किसी में हमको जो सही तरी पर यह सदिश चले आगे एक और जो रिवायत मिलती है यह जामी की रिवायत है यह अल्ला के सरु असलों ने फरमाया वही वाकिया उसके अंदर हुआ और सहाबा ने पूछा कि वो कौन सा होगा तो अल्ला के रिवायत नाजिया फिरका होगा तो नाजिया कौन तो यहां से भी हमको यहां पर पूरा मिलता है कि मैं और मेरे सहाबा तो यहां पर बता है तो तरीका इनका हमको लेना पड़ेगा तो फिर हम वो फला पा सकते हैं, कामियाभी हम पा सकते हैं